आप देख रहे हैं चैलेंग नीज 24 में आपका स्वागत है जहांसी के मौरानीपुर में दबंग परदान की दबंगई धलित परिवार के लोगों को किया लहू लुहान किया घटना हुई है तो गौन के पेले पुलिका पड़ती है तो पुलिया के पेले लाय आम पिछा मिला पुलिया पे दोस्टने कहा कर घाता है और भी आता है कि में अधिकाय में जाथ करेंगे वह नगर सकता है और शुल हो जे करेंगे काम तो बोले के तारे भाइव दाल दिया वहां घाएपने का वह बोले के पापा आए ऐसे ऐसी बात हो गई तो हम जाए तो जे सब लोग हटते हैं तो आज हम प्रान उसका भाई और लड़के भी थे आठनो लोग थे हमें पर पटक लिया और यहां पर कुलारी और समचे बंद सब लग दिए लग लट्षी है हम लोग चाल लोग वे चाहो एक एक करके पोचे पोचे जाओ को पकरते के पुलस को सुच नदी मौरानीपुर कोटवाली छेत्र के अंतरगत आने वाले ग्राम भीरा निवासी परमलाल एहरवार पुत्र तीजू एहरवार ने कोटवाली प्रिभारी को दिये प्रात्ना पत्र में बताया कि विकत शाम उश्का लड़का मौरानीपुर से अपने काउँ जा रहा था तब ही काउं से पहले पुलिया के पास गिराम के प्रधान वा उसके लड़कों द्वारा गाली गलोचकर उसके साथ मारपीट करते हुए बंधक बना लिया जिसकी सूचना पर वह अपने बच्चों के साथ मौके पर पहुँचे तो उक्त लोगों द्वारा उनके साथ वा परिवार के लोगे के साथ दबंग प्रधान वा उसके गुरुगों द्वारा बुरी तरह से मारपीट कर दी गई उक्त मारपीट में परिवार की लगभक चार लोग बुरी तरह से गायल हो गए प्रात्ना पत्र में बताया कि गाउं के दबंग प्रधान जबरन मजदूरी करवाने तथा पैसा ना देने का दवा बनाता है और ऐसा ना करने पर मारपीट करता है घटना की सूचना पीडित यह लम जलते रता है तो प्रधान let मजचे, मोलज बोला करने तो मुझा तसम lively ने करें? है तो हमने गीं हम तकाम करने रोजीरूटी करने तो एक अपर हम भी जाने जिसली नगार मोन है उसका विटुझ यीचा दया है तंने yeah कि महीं नुन छेल होत्भी संसे देल है um better ट्रवी आइं तो में गोद्म रहे जाने तो बस कुछ नहीं पुलिस ने क्या कारणावाई कि आगी तो कुछ कारणावाई के पता नहीं है जब इस संबंद में पुलिस छेत्रादिकारी डाक्टर अभिशेक कुमार रहुल से जानकारी चाही तो उन्हों आरोपियों के विरुद उचित कारवाही अमल में लाई जाएगी मौरानी पुर से अखले सराई की रिपोर्ट छासी ही है तता जाच उपरांत आरोपियों